Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS। जैसा कि आप सभी को पता है कि UPSC प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो चुका है, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ कि कैसा पेपर आया हुआ था, पेपर का लेवल क्या था, कितने कितने क्वेश्चंस पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में से आए हुए थे और फर्दर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के भी किन किन टॉपिक्स में से कितने कितने क्वेश्चंस आए हुए थे। दैट मीन्स कि डिटेल डिस्कशन करेंगे हम आज CSAT paper की, सेकंड पेपर की। ओके, तो अभी देखिए, अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, सबसे पहले नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो टोटल 80 क्वेश्चंस थे और 80 क्वेश्चंस के अंदर से 38 questions were from quantitative aptitude. 38 questions quantitative aptitude के आए हुए थे। दैट मीन्स कि जिन स्टूडेंट्स ने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड अच्छे से कर रखा है तो सिर्फ क्वांटिटेटिव के बेस पे अपना एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सेक्शन था, इस बार कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस भी थे। हाँ जी, कुछ क्वेश्चंस ट्रिकी थे। आप ये कह सकते हो कि, आ, five to six questions, five to six questions काफ़ी ट्रिकी रहे हैं। तो ऑब्वियसली जब हमें पता है कि ये क्वालिफाइंग एग्जाम है तो ट्रिकी क्वेश्चंस को आप एग्जाम के अंदर छोड़ सकते थे, बट जिन्होंने अभी 2023 के लिए प्रिपेयर करना है तो उन्होंने पूरा पेपर सॉल्व करना है, एक एक क्वेश्चन उनको पता होना चाहिए कि कैसे पर्टिकुलर क्वेश्चन का सोल्यूशन निकलेगा। वो भी मैं बाद में डिस्कस करूंगी। हाँ जी, सोल्यूशन भी हम डिस्कस करेंगे। बट जिन्होंने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड किया है, मेरी वीडियोज़ देखी हैं, तो आई थिंक इसके अंदर से 38 के अंदर से 35 क्वेश्चन तो वो ईजिली सभी अटैम्प्ट कर सकते थे। 35 क्वेश्चंस इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे। ऑलमोस्ट सभी टाइप्स मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किए। हाँ जी, उसके बाद में अगर हम बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग की, तो लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट आप ऐसे कह सकते हो कि इजी टू मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट था, टफ क्वेश्चंस नहीं थे। लॉजिकल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग थोड़ा सा भी मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था, don't miss the easy part, easy part को मिस नहीं करना। ये 15 के 15 क्वेश्चंस इजी थे, आप सभी क्वेश्चंस इसके अंदर से अटेम्प्ट इजीली कर सकते थे। तो जिन स्टूडेंट्स ने थोड़ा सा भी लॉजिकल रीजनिंग किया है तो उनके ये 15 क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको वो सभी के सभी अटेम्प्ट कर सकते थे। ओके, उसके बाद में अगर हम बात करते हैं इंग्लिश की, तो इंग्लिश के बेटा 27 क्वेश्चंस एग्जाम में से आए थे। इस बार 27 क्वेश्चंस थे इंग्लिश में से, मोस्टली 25 टू 20, अ, 25 के अराउंड ही क्वेश्चंस आते हैं। इस बार ये लगा के चलो फिर भी अराउंड ही है, 27 क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर आए हुए थे। थोड़ा सा पैटर्न चेंज था इस बार, पैटर्न चेंज था, डिस्कस करेंगे हम वन बाय वन करके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग और इंग्लिश के अंदर क्या चेंजेस रहे हैं। तो इंग्लिश का अगर हम सेक्शन की बात करें, this was moderate level, moderate level था पेपर का। इंग्लिश इजीली आप सोल्व कर सकते थे। कुछ क्वेश्चंस कंफ्यूजिंग थे कि हाँ जी जो ऑप्शंस है, उस ऑप्शंस नियर बाई ऑप्शंस हैं, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को रहा है। तो यहाँ पे इसका भी मॉडरेट लेवल रहा है, इंग्लिश का भी आप कह सकते हो मॉडरेट लेवल रहा है। हाँ, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का आपका मॉडरेट टू हाई लेवल रहा है, बिकॉज कुछ क्वेश्चंस थे, कैलकुलेटिव थे, ट्रिकी क्वेश्चंस थे। ओके, हाँ जी। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं बेटा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, डिटेल में अब हम डिस्कस करेंगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर नंबर सिस्टम एलसीएम एचसीएफ के अंदर से 14 क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए थे, 14 क्वेश्चंस। जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती आ रही हूँ कि नंबर से और कुछ करो ना करो, नंबर सिस्टम जरूर कर लो। मैंने बार बार रिपीट करा आप लोगों को कि number system most important topic है सीसेट UPSC के लिए। ओके, तो उस केस के अंदर बेटा एक क्वेश्चन था आपका एलसीएम एचसीएफ का और 13 क्वेश्चन डायरेक्ट आपके नंबर सिस्टम पे बेस्ड थे। ओके, जिनके अंदर से, अ, यहाँ पे मैंने डाटा सफिशिएंसी मेंशन नहीं किया है, बट दो क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी के थे जो कि नंबर सिस्टम के फॉर्म में थे, मतलब क्वेश्चन नंबर सिस्टम के थे, बट जो टाइप थी उसके अंदर, अ, दो क्वेश्चन थे जो स्टेटमेंट पे बेस्ड थे, mean statement 1 is true, statement 2 is true, इस तरह से आपको बताना है। और आपके पास में, आ, दो क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी पे बेस्ड थे। तो total 14 questions were from number system and LCM HCF. Okay, उसके बाद अगर हम बात करते हैं वर्ड प्रॉब्लम की, वर्ड प्रॉब्लम, वर्ड प्रॉब्लम शुरू से मैं आप लोगों को साथ में मैंने डिस्कस किया कि UPSC लॉजिकल क्वेश्चंस पूछते हैं। UPSC के अंदर लॉजिकल क्वेश्चन आते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं कि आपके पास में एक सिंपल स्टेटमेंट गिवन है और उस स्टेटमेंट को आपको सोल्व करके आंसर फाइंड आउट करना है। तो यू कैन से कि, अ, यहाँ पे लॉजिकल अगर मैं साथ में वर्ड कर रही हूँ यूज, तो यहाँ पे आपके पास में आप ये भी कह सकते हो कि these questions were from simplification और you can say these are the simple word problem, word problems of arithmetic. Arithmetic की वर्ड प्रॉब्लम है और you can say arithmetic reasoning का ये पार्ट है। ओके, अर्थमेटिक रीजनिंग भी आप इसको बोल सकते हो। इस पार्ट को जो 7 क्वेश्चंस थे, आ, हर एक के अलग-अलग व्यूज हैं, ठीक है। You can say this is arithmetic reasoning, you can say these are, uh, arithmetic word problem और you can say these are the simplification questions कि इसके अंदर स्टेटमेंट गिवन है, लॉजिकल क्वेश्चन है, आप सॉल्व करोगे, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। Clear? There was total 7 questions. अब उसके बाद में इस बार जो बड़ा चेंज किया है UPSC ने, हाँ जी, अगर CSAT के पेपर के अंदर मैं चेंज की बात करूं तो 1 टू 2 क्वेश्चंस परमुटेशन कॉम्बिनेशन के आते हैं, बट इस बार 5 क्वेश्चंस परमुटेशन कॉम्बिनेशन के आए हुए थे, कॉम्बिनेशन के क्वेश्चंस थे बेसिकली। ओके, तो ये एक बड़ा चेंज था कि इस बार 5 क्वेश्चंस परमुटेशन कॉम्बिनेशन में से आए हुए थे। हर बार 1 से 2 क्वेश्चंस आ जाते हैं, मतलब 1 क्वेश्चन तो आता ही है आपका, तो 1 टू 2 आप कर सकते हो, बट इस बार total 5 questions were from permutation and combination. Okay, ये एक चेंज रहा है इस बार, बाकी तो वही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम नंबर सीरीज की बात करें बेटा, नंबर सीरीज के as expected 2 questions were from number system. Percentage के दो क्वेश्चन थे जिसके अंदर से आप, अ, देखेंगे कि एक क्वेश्चन तो डायरेक्ट परसेंटेज पे था, वोटिंग का क्वेश्चन था। जो सेकंड वाला क्वेश्चन था उसके अंदर प्राइस जरूर गिवन था, बट वो सारी कैलकुलेशन परसेंटेज की थी। This was not from profit and loss, this was percentage question. Okay, so there were two questions from percentage. Okay, one question was from average, one question was on problem on ages. एक क्वेश्चन एजेस का था, ठीक है, बट ये क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं था, डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में क्वेश्चन पूछा गया था। डाटा सफिशिएंसी का अगर हम नंबर सिस्टम या सॉरी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में से बेटा थ्री क्वेश्चंस डाटा सफिशिएंसी के थे, डाटा सफिशिएंसी के जिसके अंदर नंबर सिस्टम के क्वेश्चंस थे और आपके प्रॉब्लम ऑन एजेस का जो क्वेश्चन था that was again from, uh, data sufficiency type question आया हुआ था। ओके, तो प्रॉब्लम, uh, ऑन एजेस में से आपका वन क्वेश्चन था। Time and work, time and work one question, time and distance one question, geometry and mensuration के अंदर से दो क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आए थे, दोनों सिंपल क्वेश्चन थे, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चंस थे, बट, आ, जिन्होंने थोड़ा सा भी प्रॉपर्टीज़ का पता है उनको, आ, तो वो स्टूडेंट्स इजीली इसको सोल्व कर लेंगे। तो दोनों इजी क्वेश्चंस आए हुए थे। ओके, हाँ, जिनको प्रॉपर्टीज़ ही नहीं पता कि हाँ जी ट्रायंगल की क्या प्रॉपर्टीज़ है, सर्कल की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके लिए थोड़ा मुश्किल था। तो ये दो क्वेश्चन थे बेटा ज्योमेट्री एंड मेंसुरेशन के अंदर। एक क्वेश्चन तो सेम वही था, आ, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस चेक किए हैं, मैंने आप लोगों को करवाया है, तो बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन आया हुआ था जैसा कि, आ, ये अपना 2015 के अंदर आया। ओके, तो उसी तरह का क्वेश्चन था ये। तो इसमें से दो क्वेश्चंस थे। Mixture and alligation, mixture and alligation there was one question and one question was from data interpretation. Data interpretation के अंदर भी बेटा पाई चार्ट का क्वेश्चन था। पाई चार्ट मैंने आपको बताया कि डाटा इंटरप्रिटेशन स्टार्टिंग से मैं कह रही हूँ कि डाटा इंटरप्रिटेशन के अंदर से बेटा आपको पता होना चाहिए कि पर्टिकुलर, अ, जो है लाइक पाई चार्ट हो गया, बार ग्राफ हो गया, लाइन चार्ट हो गया, कैसे रीड करना है। हर बार मैंने यही कहा है कि उसकी प्रॉपर्टीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इसी तरह से क्वेश्चन था, लॉजिकल क्वेश्चन था, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था, ठीक है। तो जिनको पता है पाई चार्ट के अंदर से कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होती है तो वो स्टूडेंट्स इसको इजीली कर पाए होंगे। Okay, so this was the total distribution of 38 questions uh, from different topics. तो ये ये पर्टिकुलर टॉपिक्स थे। चेंज क्या रहा है इस बार, पर्टिकुलर आपने परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन के 5 क्वेश्चंस आए हुए थे एंड बाकी तो एक्सपेक्टेड ही था, जैसा एक्सपेक्टेड था उसी तरह के क्वेश्चंस थे। ओके, अब हम बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग की। हाँ जी, logical reasoning 15 questions were from logical reasoning. Okay, अब वो जो 15 क्वेश्चंस थे वो किन किन पर्टिकुलर टॉपिक्स में से थे उनको हम डिस्कस करते हैं। पहले अगर हम बात करते हैं distance and direction, distance and direction there was one question. Okay, उसके बाद syllogism 2 question, these were वेरी इजी क्वेश्चन। सिलोजियम तो इस बार बिल्कुल ही इजी आया हुआ था, जिसको जस्ट वेन डायग्राम का थोड़ा सा भी आइडिया ना उन्होंने भी सोल्व कर लिया होगा। लॉजिकल रीजनिंग काफ़ी इजी रहा है इस बार, लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट इस बार इजी रहा है। ओके, यस। तो उसके बाद में बेटा अगर हम बात करते हैं अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज पे से दो क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आए हुए थे, दो क्वेश्चन थे अल्फा न्यूमेरिक सीरीज के। उसके बाद डाटा सफिशिएंसी के, डाटा सफिशिएंसी के थ्री क्वेश्चन थे, डाटा सफिशिएंसी के थ्री क्वेश्चंस थे। मिसलेनियस, मिसलेनियस मैं क्यों बोल रही हूँ कि जो क्वेश्चंस थे दे आर लाइक अरेंजमेंट पे बेस्ड क्वेश्चन हो गया आपका, ठीक है। इसके अलावा, अ, जो क्वेश्चन था वो था आपका पास में कि जी पर्टिकुलर डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन था, एक ब्लड रिलेशन का भी क्वेश्चन था, तो ब्लड रिलेशन का तो यहाँ पे मैंने अलग से मेंशन भी कर दिया। इसके अलावा तीन क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी के थे, दैट मीन्स कि यू कैन से कि हाँ जी फोर क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी के थे। तो मैंने आपको शुरू से भी आपको बताया कि डाटा सफिशिएंसी कर लो, क्वांट में भी लॉजिकल रीजनिंग में दोनों में क्वेश्चंस आएंगे डाटा सफिशिएंसी के। तो वही हुआ है कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर भी डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में क्वेश्चंस आए हुए थे, थ्री क्वेश्चंस, और ये आपके जो, अ, क्या logical reasoning, yes logical reasoning के अंदर भी फोर क्वेश्चंस डाटा सफिशिएंसी के थे, जिसके अंदर, अ, आपके थ्री क्वेश्चंस मिसलेनियस आए हुए थे, ठीक है। और कोडिंग डिकोडिंग, कोडिंग डिकोडिंग भी इस बार डायरेक्ट ऐसे नहीं पूछा गया कि ये कोड है इसके लिए और ये पर्टिकुलर वर्ड के लिए कोड बताओ। इस बार क्वेश्चन आया हुआ था कि आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में आपको बताया गया है कि क्या चेंजेस करने हैं, क्या चेंजेस करने हैं और उसके अकॉर्डिंग बताओ कि किसी पर, जो पर्टिकुलर वर्ड है उसके लिए क्या कोड बनेगा। तो आप उसके लिए आप ये भी कह सकते हो this was the question from coding and decoding, और यू कैन से अल्फाबेट का क्वेश्चन था, लॉजिकल अल्फाबेट पे बेस्ड क्वेश्चन था। सो देयर वाज वन क्वेश्चन। और ये और जो क्वेश्चन आया हुआ था इसके अंदर तो मैंने पूरे एक जो आपको रिवर्स, रिवर्स वाला लॉजिक जो आपको समझाया था एक वीडियो के अंदर, रिवर्स मैंने याद ही करवाए थे आपको, नंबरिंग याद करवाई थी, फॉरवर्ड नंबरिंग बैकवर्ड नंबरिंग याद करवाई थी और रिवर्स नंबर, ठीक है ना, पर्टिकुलर लेटर के कोरस्पॉन्डिंग, अ, क्या उसका नंबरिंग रहेगी, क्या रिवर्स में अगर हमको कहेंगे तो क्या लेटर आएगा रिवर्स और क्या उनका नंबर रहेगा, सारा मैंने आप लोगों को लर्न करवाया था। तो उसी तरह का क्वेश्चन आया हुआ था बेटा, ठीक है। उसके बाद ब्लड रिलेशन, ब्लड रिलेशन का इजी था, आपके पास दो क्वेश्चन थे बेटा, एक क्वेश्चन था डायरेक्ट और एक क्वेश्चन आपका, अ, था, अ, डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में, दोनों ही इजी थे। अब हम बात करते हैं clock and calendar. Clock and calendar में से टोटल थ्री क्वेश्चन थे, two were from clock and one was from calendar. Two questions were from clock and one question was from calendar. Calendar का भी इजी क्वेश्चन था, क्लॉक के भी दोनों क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल था, ठीक है, एक क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल था। तो यहाँ पे बेटा आपके total three questions were from clock and calendar. Okay, clock calendar काफ़ी डिटेल में मैंने आप लोगों को कराया। इसके अलावा सीटिंग अरेंजमेंट का एक क्वेश्चन अलग से आ गया था जिसके अंदर आपको अरेंजमेंट बनानी है और उसके अकॉर्डिंग आंसर करना है। वैसे तो सिटिंग अरेंज, अगर हम अरेंजमेंट की बात करें, सिर्फ अरेंजमेंट, अरेंजमेंट पे भी मैंने आप लोगों को अभी रिसेंटली वीडियो करवाई थी, तो अरेंजमेंट की ही मैं अगर सिर्फ बात करूँ तो अरेंजमेंट पे बेटा थ्री क्वेश्चंस थे, there were three questions from arrangement, okay, जिसके अंदर से आप ये कह सकते हो डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में आगे क्वेश्चन, कुछ सिटिंग अरेंजमेंट की फॉर्म में, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस का डिस्ट्रीब्यूशन रहा है। तो लॉजिकल रीजनिंग के टोटल फिफ्टीन क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर आए हुए थे, fifteen questions from logical reasoning, okay. अब अगर हम बात करते हैं इंग्लिश की, यस, इंग्लिश के अंदर से बेटा ट्वेंटी सेवन क्वेश्चंस थे, ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन थे। Again there was a change in English section. English के अगर मैं बात करूँ तो क्या चेंज रहा है प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग, तो प्रीवियस ईयर अगर मैं, अगर आपने देखा होगा तो वहां पे हमने देखा कि एक पैराग्राफ है, एक स्मॉल पैराग्राफ है और उस पर्टिकुलर स्मॉल पैराग्राफ पे आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है या फिर आपके दो क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं मैक्सिमम। लास्ट ईयर का अगर आपने पेपर देखा है तो उसके अंदर आपको, अ, एक या दो क्वेश्चन मैक्सिमम मिलेंगे एक पैराग्राफ पे, बट इस बार क्या हुआ है कि आपको तीन क्वेश्चंस भी देखने को मिले, तीन क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं एक पैराग्राफ पे। तो यहाँ पे बेटा देखिए, अ, जो सिंगल सिंगल क्वेश्चंस थे लाइक अजम्पशन का, अजम्पशन का हो गया आपके पास में, इन्फ्रेंस, ठीक है, अ, कंक्लूजन, तो उस तरह से आपके सिक्स क्वेश्चंस थे single paragraph and on that single paragraph there was one question, okay, on that paragraph. अब से-, दो क्वेश्चन वाले भी पैराग्राफ आए हुए थे कि एक पैरा, आपके पास में, अ, पैराग्राफ है और उस पर आपके दो क्वेश्चंस हैं, दो क्वेश्चंस हैं, तो इस तरह से सिक्स पैराग्राफ ये थे। टोटल आपके पास में बेटा यहाँ पे फिफ्टीन पैराग्राफ्स हैं, ठीक है। फिफ्टीन के अंदर से six paragraph having one question each, six paragraph having two question each, हर एक के साथ में दो दो क्वेश्चन अटैच थे। और यहाँ पे तीन पैराग्राफ ऐसे भी आए हैं जिनके साथ में तीन तीन क्वेश्चंस थे, तीन तीन क्वेश्चंस थे। तो this was the change by UPSC कि हाँ जी लास्ट के बाद चेंज आ गया। UPSC कुछ भी चेंज हो सकता है, है ना, कुछ भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये चेंज था इस बार। वैसे अगर हम देखें तो जिस हिसाब से हमने प्रिपरेशन करी है, जैसे मैंने आप लोगों को प्रिपेयर करवाया है, तो उस हिसाब से आपका, अ, ये लगा के चलो कि सेवेंटी फाइव परसेंट पे सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस, ठीक है ना, उसी के अकॉर्डिंग ही आए हुए हैं जिस तरह से मैंने आप लोगों को क्वेश्चन करवाए हैं। एट्टी के अंदर से सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस अगर आप लोगों ने प्रॉपर एक एक, अ, जो मैंने आप लोगों को मेथड टॉपिक जो भी आप लोगों को कराया अगर उस तरह से किया है तो सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आप इजीली कर पाते, ठीक है ना। हाँ जी, कुछ क्वेश्चंस थे ट्रिकी मैं मानती हूँ, बट सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आप। बट बात करें अगर हम कट ऑफ की, तो सभी को पता है कि भाई सी सेट है, सी सेट के अंदर कट ऑफ क्या है अपने पास में थर्टी थ्री परसेंट, हमें 33% लेना है, हमने क्यों 75 मार्क्स लेने, तो 75 सॉरी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो यहाँ पे जिन स्टूडेंट्स ने अगर तरीके से पेपर किया है, आई मीन टू से, जैसे कि मैंने आपको लास्ट में भी बताया कि बेटा आपको, अ, फाइंड आउट करना है इजी क्वेश्चंस को, इजी क्वेश्चंस को पहले देखना है। तो इजी क्वेश्चंस आप ये मान के चलो कि हाँ जी आप फिफ्टी क्वेश्चंस, 50 क्वेश्चन ऐसे थे जिसको आप इजीली कर पाते, इजीली कर पाते। इंग्लिश के अंदर भी कुछ क्वेश्चंस काफ़ी इजी थे, कुछ क्वेश्चंस काफ़ी इजी थे। इस तरह से quant लॉजिकल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग के तो पूरे 15 क्वेश्चंस काफ़ी इजी आए हुए थे, जिन्होंने थोड़ा सा ध्यान से किया वो इजीली कर लेंगे उन 15 क्वेश्चंस को। ओके, तो यहाँ पे अपने पास में थोड़ा सा भी ध्यान से किया तो इजीली क्वालिफाई आप कर सकते हो। सो आई होप, आ, आप लोगों का सी सेट का पेपर, जीएस का पेपर, ऑब्वियसली जीएस तो है मस्ट, तो यहाँ पे जीएस और सी सेट का पेपर काफ़ी अच्छा गया होगा। तो वीडियो के अंदर कमेंट करके मुझे बताना है कि हाँ जी कितने कितने आपके मार्क्स बन रहे हैं, जीएस के अंदर आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। सभी ने चेक किया होगा, आंसर की भी, अ, अपलोड की हुई है, आप साइट पे जाके चेक कर सकते हो, आंसर की, अ, अपलोड कर दी है, तो आप वहाँ से आंसर्स चेक कर सकते हो कि कितने क्वेश्चंस आप लोगों के करेक्ट हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, सभी ने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। हाँ जी, जो भी स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं शुरू से, तो बेटा सभी ने मुझे बताना है कि क्या-क्या आप लोगों का, अ, स्कोर बन रहा है, सो that कि मुझे भी पता चले कि, अ, स्टूडेंट्स ने, अ, कितना अच्छा परफॉर्म किया है एग्जाम के अंदर। Okay, so students, it was all for today, thank you so much. मिलते हैं, अ, आंसर की के साथ में। सारे क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को सॉल्व करवाने, क्वांट लॉजिकल रीजनिंग के सभी क्वेश्चंस मैं आपको डिटेल में सॉल्व करवाने वाली हूँ, एक एक क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.